हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने IQZ6 Lite Android वाइल फोन में आप जो है स्क्रीन शॉर्ट फ्लोटिंग विंडो सैटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह स्क्रीन शॉर्ट फ्लोटिंग विंडो सैटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ही सैटिंग काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपन सबके सब्सक्राइब करती है यह सब्सक्राइब करती थूड़ी देन अगर आप इस सेटिंग को वालायगने बटन को off कर दीजिए मैंने off कर दिया इसे अब देखिए अब आप अपने mobile phone की screen पे है ना screenshot लेंगे ना इस तरीके से तो आपकी window float नहीं करेगी screen के उपर ठीक है तो इस setting जो ला disable करने के बाद इस setting कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको नहीं ये भी बता देता हूँ कि कैसे आप इस screenshot floating window setting को अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं ठीक है इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको जो अपने mobile phone में setting page ओपन करना है सेटिंग पेज को ओपन कर लिए अपने mobile phone में setting पेज में आपको सबसे ओपर ये option आपको दिखाई देगा search icon का इससे आपको select करना है अब यहाँ पर आपको सबसे ओपर ये search bar में टाइप करना है screenshot floating window ठीक है जो setting का name है यहाँ पर आपको पूरा पूरा टाइप कर देना है तो आपको नीचे की side में यह option शो हो जाएगा screenshot floating window ठीक है इस option को आपको इसे tap करना है तो इससे क्या होगा आपको मुवाइल फोन आपको डिरेक्ली setting पेज में लेकर आ जाएगा और यहाँ पर नीचे की side आपको यह option मिल जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को डूंडने का आपके मुवाइल फोन में